किसी भी कंपनी के Rotavator में इतना बड़ा ड्रम साइज देखने के लिए नहीं मिलेगा जितना बड़ा drum size Star King company ने इसके अंदर यूज किया हुआ है, जिसके कारण किसान भाइयों जो अंदर मिट्टी वगैरह फंसने की या चोक होने की समस्या आपने देखी होगी वो टोटल खत्म हो जाती है। भारत की पहली Rotavator कंपनी जिसने भाई साहब किसानों की जेब बचत के ऊपर काम किया है और पूरी स्ट्रेटेजी समझाने वाले हैं क्या कैसी चीजें होने वाली है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों इस कंपनी के Rotavator को ना आपको यदि सर्विस वगैरह करनी है तो बहुत ईजी है और हर चीज को कंपनी ने भाई साहब प्रॉपर और सरल वे में लिख के किसान भाइयों के लिए उपलब्ध कराया हुआ है। उसी के साथ साथ यदि हम इस Rotavator के मेन गियर बॉक्स की बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है साढ़े चार लीटर का गियर बॉक्स दिया हुआ है, जिससे किसान भाइयों ये जो Rotavator है दूसरी कंपनियों के Rotavator के मुकाबले ज्यादा घंटे तक जो है चला सकते हैं और इस Rotavator का जो ऑयल है लंबे समय तक चलेगा, जिससे ऑयल सील वगैरह कटने फटने की समस्या बिल्कुल देखने के लिए नहीं मिलती। भारत में आने वाली जितनी Rotavator कंपनियां हैं भाई साहब सेंटर स्किड प्लेट तो सब देती हैं, लेकिन भाई साहब यहां पर कंपनी ने जो है आपको इस Rotavator के ऊपर साइड स्किड प्लेट भी दी हुई है, जिसके कारण जब Rotavator आप चलाते वगैरह हैं तो उसके अंदर जो नाली वगैरह बनने की समस्या आती है वो आपको बिल्कुल भी देखने के लिए नहीं मिलती। नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं भारत की एक ऐसा Rotavator बनाने वाली कंपनी जो कि भाई साहब किसानों के ऊपर फोकस रखती है। साथ ही भाई साहब किसानों के जेब खर्च को कैसे बचाया जा सकता है उस बारे में कंपनी ने सोचा हुआ है और Rotavator के अंदर ऐसी पार्ट्स क्वालिटी का यूज किया हुआ है जिससे भाई साहब लाइफ वगैरह जो है आपको अल्टीमेट दूसरी कंपनी के Rotavator से सबसे ज्यादा देखने के लिए मिलेगी। उसी के साथ साथ इसके अंदर जो फीचर्स कंपनी ने एड ऑन किए हुए हैं वो भी वाकई भाई साहब तारीफ काबिले तारीफ होने वाले हैं। पूरी और विस्तृत जानकारी होने वाली है। आइए सबसे पहले तो मैं आपको पूरा Rotavator दिखाता हूँ। यहाँ पर यदि हम बात करें किसान भाई उस Rotavator के ऊपर हर चीज को पॉइंट टू पॉइंट बहुत सटीक और सही ढंग तरीके से बनाया गया है। जैसे कि भाई साहब इसके यदि हम ऊपर वाले जहां पर जो भाई साहब इसकी टापलिंग वगैरह माउंट होती है उसके पॉइंट की यदि हम बात करें तो अभी बहुत सी कंपनियों के Rotavator में आपको जो है सिंगल पॉइंट ही देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन किसान भाइयों यहाँ पर आपको जो है डबल पॉइंट मिल जाते हैं। इससे किसान भाइयों होता क्या है, ट्रैक्टर के अंदर तीन सेंसिंग होती है और यहाँ पर Rotavator के अंदर आपको जो है दो सेंसिंग मिल जाती है, जिससे आप इस Rotavator को पांच सेंसिंग मोड पे चला सकते हो। साथ ही किसान भाइयों यहाँ पर आप जो है कंपनी ने एक्स्ट्रा बुश का इस्तेमाल किया हुआ है, जिसके कारण Rotavator जो है वाइब्रेशन फ्री चलने वाला है। साथ ही साथ किसान भाइयों यहाँ पर जो लिंकिंग पॉइंट होने वाला है, इसका जो फ्रेम डिजाइनिंग है काफी कंपनी ने काफी ज्यादा मजबूत, चौड़ा और हैवी ड्यूटी और यहाँ पर मोटी गेज वाली चादर का इस्तेमाल किया हुआ है, जिसके कारण आपको जो लाइफ वगैरह है काफी अच्छी देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही साथ किसान भाइयों यहाँ पर जो नट्स वगैरह कंपनी ने लगाए हुए हैं ना, लॉक नट का यूज किया हुआ है और पॉइंट टू पॉइंट हर जगह जो नट का साइज है भाई साहब वो चेंज होने वाला है। जैसे कि लोअर लिंकिंग पॉइंट में आपको दस नौ का नट वगैरह देखने के लिए मिलेगा और यहाँ भी जो है भाई साहब कंपनी ने एक्स्ट्रा बुश वगैरह का इस्तेमाल किया हुआ है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों यहाँ पर भाई साहब जो इसकी रोटर शाफ्ट होने वाली है, इसके ऊपर कपलिंग पॉइंट्स वगैरह की यदि हम बात करें, कपलर्स वगैरह की बात करें, तो यहाँ पर जो है कंपनी ने चौड़े वाले कपलर्स वगैरह का इस्तेमाल किया हुआ है, जिसके कारण कहीं ना कहीं इसकी जो मजबूती है अल्टीमेट हैवी ड्यूटी और मजबूत हो जाती है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों, यहाँ पर यदि हम बात करें भाई साहब इसके पीछे की तरफ क्या कैसी चीजें होने वाली हैं, तो यहाँ पर यदि आप चाहते हैं कि भाई साहब इसमें आप और एडिशनल सॉकर वगैरह एड ऑन कराना चाहते हैं तो वो चीजें भी आपको मिल जाती हैं। वैसे तो इसके माध्यम से जो है आप इस, इसके अंदर सुहागा वगैरह या भाई साहब हमारे यहाँ जो परगज वगैरह बोलते हैं वो चीजें आप एड ऑन कर सकते हैं, जो कि भाई साहब रिसेंटली बहुत सारी कंपनियों ने देखा देखी में भाई साहब एड ऑन करना चालू किया है, लेकिन ये भाई साहब कहीं ना कहीं जरूरत के हिसाब से बहुत अच्छा फीचर्स हो सकता है। उसी के साथ साथ सॉकर वगैरह की यदि हम बात करें तो कंपनी ने डुअल सॉकर दिए हुए हैं और एडजस्टमेंट आपको तीन चार मल्टीपल एडजस्टमेंट इसके अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही साथ किसान भाइयों, ये जो Rotavator हम आपको दिखा रहे हैं ये है किसान भाइयों स्टार कम, किंग कंपनी की तरफ से आने वाला Rotavator, जिसके अंदर कंपनी ने जो है भाई साहब मेन गियर बॉक्स की यदि हम बात करें तो साढ़े चार लीटर का मेन गियर बॉक्स तेरह तेईस के गियर के साथ में, और साइड गियर बॉक्स की यदि हम बात करें तो ढाई लीटर का आपको साइड गियर बॉक्स देखने के लिए मिल जाएगा। और एक चीज और बताएं किसान भाइयों, इस Rotavator की जो सबसे स्पेशल मुझे लगी, ये Rotavator किसान भाइयों यदि मैं इसकी बात करूं तो साढ़े छह फीट या अंदर अंदर बात करूं तो छह फीट इसका जो है कवरेज एरिया होने वाला है। बयालीस ब्लेड का Rotavator है और उसके अंदर सबसे बड़ी स्पेशलिटी ये देखिए किसान भाइयों, भारत के अंदर जितने भी बयालीस ब्लेड वाले Rotavator आते हैं, इतना बड़ा ड्रम साइज आपको किसी कंपनी के Rotavator में देखने के लिए नहीं मिलेगा जितना बड़ा drum size Star King company ने इस Rotavator के अंदर दिया हुआ है। अब इससे फायदा क्या होगा किसान भाइयों, इससे फायदा ये होता है कि जब हमारे मध्य प्रदेश जबलपुर की मिट्टी में भाई साहब काली मिट्टी के अंदर ये Rotavator परफॉर्म करते हैं ना, तो छोटे ड्रम साइज होने से कहीं ना कहीं भाई साहब ड्रम के अंदर जो मिट्टी वगैरह चोकिंग की समस्या है या मिट्टी वगैरह भरने की जो समस्या है वो आपको दिखती है। लेकिन भाई साहब ड्रम साइज बड़ा होने के कारण जो मिट्टी है बड़ी आसानी से बाहर निकल जाती है और भाई साहब जरूरत से ज्यादा उसको भाई साहब कवरेज एरिया मिलेगा तो मिट्टी रुकती ही नहीं है। उसी के साथ साथ ब्लेड वगैरह की यदि हम बात करें तो एल टाइप प्रॉपर यदि हम बात करें तो बोरॉन स्टील के कंपनी ने ब्लेड वगैरह यूज किए हुए हैं। और यहाँ पर भाई साहब एम्बॉसिंग मिलती है ब्लेड के ऊपर, मतलब भाई साहब यदि बात करें ना तो स्टार किंग की इन हाउस मैन्युफैक्चरिंग है ब्लेड्स वगैरह की भी। और यहाँ पर जो हमारी भाई साहब नीचे की तरफ ट्रांसमिशन साफ होने वाली है, इसके ऊपर कंपनी ने जो है भाई साहब मेटल सील ऑयल का उपयोग किया हुआ है, जिसके कारण इसके अंदर कभी कंकड़ पत्थर वगैरह भी आ जाते हैं ना तो डैमेज वगैरह होने की समस्या आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। नट्स वगैरह की यदि हम बात करें तो कंपनी ने प्रॉपर लॉक नट्स का यूज किया हुआ है, जिसके कारण भाई साहब लंबे समय तक जब आप Rotavator सूखी मिट्टी के अंदर चलाते हैं तो जो ब्लेड वगैरह के अंदर जो नट वगैरह ढीले होने की समस्या है वो आपको देखने के लिए नहीं मिलती है। तो चीजों को काफी अच्छे से तरीके से कंपनी ने जो है ध्यान में रख के बनाया हुआ है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों यहाँ पर जो इसका मेन ठिया होने वाला है, जिसके अंदर ये Rotavator जो स्टैंड अप होता है, उसके अंदर भी काफ़ी अच्छे हैवी ड्यूटी मोटे चौड़े जो है भाई साहब ठीए का इस्तेमाल किया गया है। इसकी हम बात करें किसान भाइयों, यदि स्केट प्लेट वगैरह की तो स्केट प्लेट आप जो देख रहे हैं किसान भाइयों, इसके अंदर स्केट प्लेट को इस तरीके से कवर अप करके रखा गया है ताकि कहीं ना कहीं भाई साहब गियर बॉक्स वगैरह की भी जो है सेफ्टी को ध्यान में रखा गया है। स्केट प्लेट को आप अपने हिसाब से घिसावट वगैरह जब आ जाती है तो उसके हिसाब से आप जो है इसकी इसकी एडजस्टमेंट भी ले सकते हैं। साथ ही किसान भाइयों, यहाँ पर पीछे हिस्से भी तरफ़ में कंपनी ने स्किड प्लेट दी हुई है, जिसके कारण इस Rotavator में किसान भाइयों, जब आप Rotavator सूखी मिट्टी या गीली मिट्टी में चलाते हैं तो आपने देखा होगा Rotavator के पीछे जो लाइन वगैरह बनती है ना, ये स्किड प्लेट होने से वो लाइन वगैरह की समस्या आपको देखने के लिए नहीं मिलती। मतलब इक्वली जो मिट्टी है भाई साहब प्रॉपर बराबर होती हुई जाती है। साथ ही किसान भाइयों, यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको शुरू में दिखाया था, मेंटेनेंस गाइडलाइन कंपनी ने दी हुई है। भाई साहब, पचास घंटे जब आपका Rotavator चल जाए तो आप जो है इसका ऑयल लेवल वगैरह चेक कर सकते हैं। 200 घंटे बाद आप इसके जो है ऑयल वगैरह चेंज कर सकते हैं। इसके अंदर ऑयल कितने नंबर डलेगा, क्या कैसी सर्विस है, इसकी सर्विस करना बहुत आसान है। और कंपनी एक चीज़ और किसान भाइयों, इसके अंदर जो गियर बॉक्स भी लगा हुआ है ना, स्टार किंग कंपनी का खुद का इन हाउसिंग मैन्युफैक्चर किया हुआ गियर बॉक्स लगा हुआ है, जिसके कारण आपको लाइफ अच्छी मिलेगी। यहाँ पर यदि हम बात करें 2024-25 मॉडल जो है ये होने वाला है। यहाँ पर जो है भाई साहब सीरियल नंबर वगैरह आप देख सकते हैं। और यदि मैं बात करूँ भाई साहब, जैसे कि यहाँ बात कर रहे थे 200 घंटे जब आपका Rotavator चल जाता है तो आप ग्रीस वगैरह इसके अंदर कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है। सारे इंस्ट्रक्शंस जो है कंपनी ने दिए हुए हैं, जिससे भाई साहब किसानों की जो जेब के ऊपर जो बोझ वगैरह पड़ता है ना, वो ना पड़े, ठीक है। साथ ही किसान भाइयों, पीछे की तरफ़ जो आप इसका पल्ला देख रहे हैं, इसके साकअप के अंदर यदि हम बात करें तो वैसे तो कंपनी ने इसके अंदर जो है डुअल सॉकर यूज़ में लिए हुए हैं, जिसको यदि आप चाहते हैं तो मिट्टी के भराव के हिसाब से, जैसे कि क्या होता है, जहाँ जैसी मिट्टी है, कई जगह रेतीली, भूरी, दर, है ना, इस तरह की मिट्टी है, काली मिट्टी है, तो उस हिसाब से आप Rotavator के सॉकर वगैरह की एडजस्टमेंट ले सकते हैं, जिससे आप पल्ले का साइज़ ऊपर नीचे कर सकते हैं। साथ ही किसान भाइयों, इस Rotavator को यदि हम चलाने की बात करें तो वैसे तो मैं यदि बताऊँ जो कि भाई साहब छह से साढ़े छह फीट के Rotavator आते हैं, किसी भी कंपनी के हों, यदि उसके अंदर गियर बॉक्स अच्छा लगा है, बड़ा गियर बॉक्स लगा है, जैसे कि कंपनी ने स्टार किंग कंपनी ने इसके अंदर साढ़े चार लीटर का मेन गियर बॉक्स लगाया हुआ है, तो इतना बड़ा गियर बॉक्स होने से फायदा ये होगा किसान भाइयों कि जब आप इसको 35 से 40 एचपी ट्रैक्टर के ऊपर चलाएँगे तो Rotavator जब आप चलाएँगे तो ट्रैक्टर के ऊपर लोड भी नहीं आएगा और आपका जो गियर बॉक्स है एकदम मक्खन स्मूथ परफॉर्मेंस के साथ में चलेगा। उसी के साथ साथ गियर बॉक्स बड़ा होने से आपका ट्रैक्टर का जो डीजल कंजप्शन वगैरह है कहीं ना कहीं कम देखने के लिए भी मिल जाता है। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो में हमने आपको जानकारी दी स्टार किंग कंपनी की तरफ से आने वाले शानदार Rotavator की। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। जय जवान, जय किसान।